आपका कोई रिग्रेट है? आज तक आपने आपका इतना लंबा करियर है। आपने इतने टाइम से इतनी मूवीज़ करी bollywood में कुछ अच्छी चीज़ करी कुछ बेकार चीज़ करी पर्सनली आपके रिग्रेट्स क्या हैं?
अरे सौ ऐसे हैं।
कौन सा एक आध रिग्रेट बताइए।
अब जैसे मुझे लगता था कि मैं मूवमेंट इतना सीख रहा था जब हम एनएसडी के दौरान, बीएनए के दौरान, तो मैंने नाचने में माहिर क्यों नहीं हो गया? मौका मिला था, मुझे नहीं मालूम था कि कि यहाँ पे मुझे इस तरीके से नचाया जाए, तो मैं और थोड़ी कलाबाजियाँ सीख लेता।
हम्म। हम्म।
फिर पता लगा कि मतलब जो पढ़ाई कर रहे थे वो टीचर समझा थोड़ी और पढ़ाई वहाँ कर लेता तो अरे यार चूक गया। वो किताब मुझे पढ़नी चाहिए थी। वो मुझे ऐसा तो मुझे लगता है कि मैं रोज़ सुबह की कपड़े पहनने से लेके जीवन में पचासों गलतियां ऐसी हैं जो हम लोग अनजाने में हो जाती हैं, लेकिन हम लोग वो गलतियां करते हैं जिसके रिग्रेट में भी कहीं न कहीं कोई अच्छापन छिपा होता है।
जैसे?
जैसे अब डेली दस साल पहले पहले जो मौका मिला था उसको कहाँ कहाँ नहीं भुना पाए, कहाँ कहाँ उसका यूटिलाइजेशन नहीं कर पाए, तो इधर आ गए। कहाँ कहाँ वो मिस, बाई मिस्टेक था। तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो माता पिता से लेके बचपन से लेके आई थिंक अभी तक सौ गलतियां हैं जो हर इंसान करता है, लेकिन रिग्रेट इसलिए नहीं है कि एक बड़ी अच्छी हमारे दादा जी ने बात बोली थी कि अगर आप एक दिन खड़े हो जाएं और बोलें ये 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 गलती थी, तो जिस दिन आपको पश्चाताप हो जाए, बाई मिस्टेक ये हो गया कि बाई मिस्टेक ये चीज़ खा ली, बाई मिस्टेक ये कर दिया, बाई मिस्टेक, तो जिस दिन आपको अंदर से ये आ जाए कि ये बाई मिस्टेक हुआ, ये गलती थी, तो उसी दिन वो माचिस की तीली बन के और उस कचड़े को अंदर भरे हुए कचड़े को जलाकर राख कर देती है, पश्चाताप की एक तीली। तो इसलिए रिग्रेट नहीं होता। हम तो इंसान हैं, लाख सुधरने पर भी गिर जाते हैं, पर जो गिरते हुए वो संभाले वो इंसान खुदा होता है। लेकिन ब्लेस्ड हैं, कलाकार हैं, हम लोगों का दिल अपनी तरफ आकर्षित करते हैं, और जो कलाकार लोगों का दिल से दिल से जुड़ जाते हैं, वो कोशिश करते हैं कि खुशियों अगर उनकी मिस्टेक से या किसी से लोगों को मिले तो खुशियां मिलें, लेकिन किसी परिवार या किसी बच्चे का दिल दुखाने से हम लोग डरते हैं, क्योंकि हमें सब कुछ मिला है। और जो लोग कलाकारों का भी दिल दुखाते हैं उनसे भी ये सलाह है कि कलाकार हो ही नहीं सकता अगर वो अंदर से अच्छा इंसान ना हो।
हम्म।
लेकिन जीवन की आपाधापी में कैसे जो कलाकार कला, अगर आपने मेरी थोड़ी भी कला को रिकॉग्नाइज किया है तो चाहे बच्चा हो, चाहे बूढ़ा हो, चाहे नौजवान हो, आप कला आर्ट जी ही नहीं सकते अगर आपको अंदर से अच्छा इंसान लगता है कि आप नहीं हो अच्छे इंसान, तो फिर ये फील्ड छोड़ दो आप। और अगर आपको लगता है कि नहीं, हम अपने इनर से, इनर हमारा जानता है कि मैं अच्छा इंसान हूँ, स्थितियाँ परिस्थितियाँ अपोजिट हैं, तो फिर कला ही आपको जिता के भी लाती है।
हम्म। पर सर
और ये बहुत सारे लोग पीछे उदाहरण है, कितने सारे लोग कहाँ कहाँ actor, लेकिन
पर कितने सारे लोग हैं जो बढ़िया actors हैं, टॉप पर हैं, लेकिन कई बार सुनने में आता है और कितने लोगों को मैं जानता भी हूँ जो अच्छे इंसान नहीं है।
बिल्कुल अच्छे इंसान हैं
नहीं, बहुत लोग हैं जो अच्छे इंसान नहीं भी हैं तो भी टॉप पर है।
यार। ऐसे लोगों को मैं
वो निजी लाइफ में बहुत बहुत ही खराब इंसान है।
बहुत कम लोगों को मैं जानता हूँ, एक दो साल का जो है, बहुत कम लोगों को मैं जानता हूँ कि जो अंदर से अच्छे इंसान ना हो और वो बहुत टॉप पे, हमेशा टॉप पे रहे,
हम्म। हम्म। एक दो साल टॉप पे हो सकते हैं।
क्योंकि यही स्वर्ग है, यही नरक है, कुछ बाहर है नहीं। आपको अपने हर अग, हाँ, अगर आपने बबूल बोए हैं तो बबूल काटने होंगे, अगर आपने बोलते हैं जौ बोए हैं तो आपके कलश पे वो कान
की है की। हम्म।
शोभा का काम करेंगे। हाँ, ये बीच में है कि सत्य असत्य ये सब चीज़ें थोड़ी सी लड़ाई आज से नहीं, हजारों साल से है।
और वो चलती रहेगी।
एक हाँ, क्योंकि सत्य थोड़ा सा अदृश्य होता है, तो सत्य बोलते हैं ना कि कितनी पुरानी लाइन है कि सत्य प्रताड़ित हो सकता है, परास्त नहीं।
हम्म।
एक दिन एक दिन असत्य, असत्य में से बुराई, बुराई को हारना ही पड़ता है, लेकिन बुराई पहले सत्य का, अच्छाई का नुकसान बहुत करती है।
ना।
लेकिन अच्छाई अगर आपके अंदर है तो वो आपकी निकल के आएगी, और बुराई है तो वो भी निकल के आएगी। और अच्छाई, अगर बुराई आपके अंदर है तो उसके उसको हारना ही पड़ेगा अच्छाई के सामने। तो इसलिए कोशिश करो अच्छाई अपनाओ, बुराइयों का संग छूटा नहीं है, युगों युगों से चल रहा है, जहाँ जहाँ अच्छाई मिली बुराई ने उसको परेशान किया है, लेकिन बुराई को थक थक के एक दिन हारना पड़ता है।
हम्म। बुरा अच्छा
इतना भरोसा भी होना चाहिए।
हम्म। अगर ऐसे और भी बहुत इंसाइटफुल शॉर्ट्स और clips देखनी है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो।